Hello guys, welcome back to our YouTube channel engineer mind. तो आज के इस वीडियो में हम लोग Jssc से रिलेटेड अपडेट के बारे में बात करने वाले हैं और डिस्कस करने वाले हैं डिटेल्स में। तो Jssc की तरफ से ITI officer की जो वैकेंसी आई थी तो उसका फॉर्म अप्लाई का जो डेट था वो कैंसिल कर दिया गया है। क्यों कैंसिल कर दिया गया है? क्योंकि एक रीज़न है जो कि हम लोग डिटेल्स में डिस्कस करने वाले हैं और फिर कब से ये स्टार्ट होगा उसके बारे में डिटेल्स में डिस्कस करेंगे और क्यों कैंसिल किया गया है एंड क्या रीज़न है, पूरा डिटेल्स में डिस्कस करेंगे। डिस्कस करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दो और शेयर कर दो। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, प्रतियोगिता परीक्षा के लिए आवेदन की प्रक्रिया स्थगित। Jharkhand औद्योगिक प्रशिक्षण अधिकारी प्रतियोगिता परीक्षा 2022 के लिए ऑनलाइन आवेदन प्रक्रिया को अपरिहार्य कारणों से स्थगित कर दिया गया है। इस संबंध में Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग के परीक्षा नियंत्रक द्वारा शुक्रवार को आवश्यक सूचना जारी की गई है। उल्लेखनीय है कि पूर्व की सूचना के अनुसार बैकलॉग व नियमित रिक्ति के 727 पदों पर नियुक्ति के लिए 19 अप्रैल से ऑनलाइन आवेदन समर्पित करने की प्रक्रिया शुरू ही थी। 18 मई तक ऑनलाइन आवेदन जमा होना था। बताया गया कि आगे की प्रक्रिया के लिए आयोग शीघ्र ही सूचना जारी करेगा और विशेष दिशा निर्देश देगा। विभाग द्वारा गाइडलाइन में संशोधन किया जा रहा है। तो फ्रेंड्स, इसमें हुआ क्या था जो कि हम लोग डिटेल्स में बात करने वाले हैं कि एक सर्टिफिकेट था, उस सर्टिफिकेट का नेम है Ncic certificate, जिसकी अनिवार्यता कर दी गई थी और इसी वजह से इसमें मॉडिफिकेशन किया जा रहा है, क्योंकि जो लोग BTech और डिप्लोमा किए हैं उन लोग तो ये कोर्स कर नहीं सकते हैं। इसी रीज़न से हो सकता है, क्योंकि यहाँ पर नीचे भी दिया गया है कि 18 मई तक ऑनलाइन आवेदन जमा होना था, लेकिन आगे की प्रक्रिया के लिए आयोग शीघ्र ही सूचना जारी करेगा और विशेष दिशा निर्देश देगा। विभाग द्वारा गाइडलाइन में संशोधन किया जा रहा है। जो गाइडलाइन दिया गया है, हो सकता है कि जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है उसमें चेंज किया जाएगा, इसी वजह से ये फॉर्म को फ़िलहाल अभी कैंसिल कर दिया गया है। तो एक सर्टिफिकेट था जो कि कंपलसरी किया गया था हर एक पोस्ट में, वो आपको मैं एक बार बता देता हूँ। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि Jssc का जो एडवर्टाइजमेंट नंबर तीन दो हज़ार बाईस है, इसमें वैकेंसी जारी हुई है और बहुत सारे वैकेंसी, जैसे मैंने अभी बतलाया 727 पोस्ट और डिफरेंट डिफरेंट ITI diploma वाले एंड BTech वाले हर एक ब्रांच के ऑलमोस्ट लगभग सारे ब्रांच के कैंडिडेट्स इसमें एलिजिबल हैं। लेकिन यहाँ पर एलिजिबल तो है, एक सर्टिफिकेट एक्स्ट्रा में एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में कंपलसरी कर दिया गया है। जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर लिखा गया अनिवार्य योग्यता relevant national craft instructor certificate N C I C in any of the variants under T G D G T. तो ये वाला सर्टिफिकेट जो लोग BTech एंड डिप्लोमा किए हैं उन लोगों के पास है ही नहीं। तो इन लोगों ने कुछ दिन पहले एप्लीकेशन दिया था Jssc को और बोला गया था कि ये कंपलसरी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो है इसको रिमूव कर दिया जाए। तो इसीलिए Jssc ने उन लोगों को बात को मान लिया है और इसमें थोड़ा modification करने का सोच रहा है, इसलिए इस फॉर्म को फ़िलहाल के लिए स्थगित कर दिया गया है। और यहाँ पर हर एक जैसे आप देख सकते हैं कि प्रशिक्षण अधिकारी information technology है, तो इसमें बी BTech तो एलिजिबल है, डिप्लोमा वाले भी एलिजिबल हैं कंप्यूटर साइंस में, कंप्यूटर एप्लीकेशन में। लेकिन यहाँ लास्ट में क्या दिया गया है, कंपलसरी अनिवार्य योग्यता relevant national craft instructor certificate in any of the variants under D G T. तो ये वाला Ncic certificate compulsory कर दिया गया है जो कि किसी के भी पास नहीं है। तो जो BTech एंड डिप्लोमा वाले हैं उन लोगों ने एप्लीकेशन दिया था Jssc को और बोला गया कि ये वाला जो कंपलसरी क्राइटेरिया है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, इसको रिमूव कर दिया जाए। तो इसी वजह से हो सकता है कि अभी फ़िलहाल के लिए फॉर्म को कैंसिल कर दिया गया है online apply process को। तो उम्मीद है आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छा लगा। तो इन्फॉर्मेशन अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर देना और हमारे चैनल पर नए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को शेयर कर देना।